प्रेंज चलिए हम आपको एक काना जी की ड्रेस बनाना बताते हैं काफी कमेंट आ रहे थे के मैं लड़ुगोपल की ड्रेस बना करके बताओं आपको तो आप थोड़ी थोड़ी ठंडी आने लग गई है तो हमने सोचा चलिए आपको एक ड्रेस बताते हैं तो हम आपको बहुत ही आसान तरीके से ड्रेस बताएंगे बहुत ही इजी तरीके से जिसके लिए मैंने दो कलर लिए है आप अपनी पसंद का कोई भी कलर इसमें ले सकती है सबसे पहले हम आपको वाइट कलर से चोली बना करके बताएंगे इसके लिए मैंने हाँ पर ग्यारे नंबर शलाई ली हुई है चोली के लिए तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं यह हमारे लड्डू कोपाल की ड्रैस आपको कैसी लगी तो चलिए हम बनाना स्टार्ट करते है मैं आपको फंदों से ही बता रही हूँ, सिंपल ही हम इसमें फंदे डालेंगे और यहाँ पे हम इस तरह से 20 फंदे डालेंगे और यह हम आपको आठ नौ नंबर काना जी के लिए ड्रैस बता रहे हैं यह देखे इस तरह से चोली के लिए 20 फंदे यहाँ पे डाल लेते हैं इस तरह से यह आठ नौ नंबर काना जी के लिए आपको बता रहे हैं यह देखिए, इस तरह से मुझे 20 फंदे डाल लेने हैं, यहां पर 20 फंदे डाल लिए हैं, इसके बाद हम यह देखिए, सबसे पहले बाइट कलर से ही चोली को बनाएंगे, यह देखिए इस तरह से, एक सलाई हम इसी तरह से बना लेंगे इसको, यह देखिए, दौनों तरफ से हम उल्टी उल्टी सलाई बना लेंगे यहां पर, इस तरह से, यह बहुत ही इजी है, और बहुत ही सिंपल तरीके से आपको बना करके बताएंगे, और हमने अपने चैनल में काफी ड्रेसे डाली हुई है, आप उसमें जाके भी देख सकते हैं, यह देखिए, इधर से भी हम एक सलाई बना लेते हैं, यह देखिए, पहला फंदा हमने इस तरह से उतारना है, और दहागा हमने आगे करना है, और दो फंदे हम यहां पर दो फंदे उल्टे बनाए हैं, और धागा अपनी तरफ है, और यहां पर हम यह देखिए, जाली डालेगे, एक, फिर वापिस धागा अपनी तरफ, दो, फिर धागा अपनी तरफ, चार, फिर धागा, यह देखिए, एक, दो, और यह तीन, और धागा अपनी तरफ, चार ज तो यहां पर हमने इस तरह से यह 4 जालियां डाली हैं यह दखिए एक दो तीन चार यह देखिए अब धागा हमारे पीछे की तरफ है तो ह्यां पर हम 6 फंदे सीधे बना लेंगे पीठ के लिए यह देखिए एक दो तीन चार पांच 6 छे फंदे सीधे बनाये हैं धागा अपनी तरब करेंगे और यहां पर फिर से हम यह देखे एक, दो, तीन, चार, तो चार जाली हैं हमने डाली है, धागा अपनी तरब करके दो फंदे उल्टे बना लेंगे, तो देखे चार जाली हैं यहां पर डाली हैं दूसरी एक बाजू के लिए और चार जाली हैं यहां पर डाली हैं तो यहां पर यह आठ जाली हैं हमने डाली हैं और देखे यहां पर दो फंदे उल्टे बना लिए हैं पीछे हम धागा करेंगे और एक फंदा हम सीधा बना लें इस तरह से उल्टी शलाई को पूरा उल्टा बनाएंगे इस तरह से ये देखिए बहुत ही आसान है इस तरह से बनाना ये देखिए और जो जाली वाले फंदे इनको भी हम सब को उल्टा बनाएंगे इसी तरह से उल्टी शलाई पूरी उल्टी बनाएंगे जाली बढ़े हु उस हो देखिए हैं यहां पर फूरी शलाई को कुप्लेट करते थर देखिए के इसके बाद इसके बाद हम्ने फिर से पहला फंदा उतार के दागा अपनी तरफ करके दो फंदे उलटे बना और है यह देखिए इस तरह से और यह देखिए आप ध्यान से जो बढ़ चुका है फंदा उसको हम इस तरह से सीधा बनाएंगे यह देखिए तो यहाँ पर मैंने सीधा फंदा बना लिया है और बीच वाला फंदा जाली का यह आ रहा है आगे धागा करके यहाँ पे हम दूसरी जाली डाल ले हैं इस तरह से यह देखिए यह देखिए तो यहाँ पे दो जाली यह डाल चुके हैं और बीच वाले यह बड़े हुए फंदे हम दो सीधे बना लेंगे इस तरह से यह देखिए दो फंदे सीधे बनाए हैं जो बढ़ चुके हैं और देखिए फिर से जाली वाला फंदा सीधा आ रहा है धागा अपनी तरब करके यहाँ पे फिर से हम जाली लालेंगे ये देखिए लास्ट में जाली वाले फंदे पर बड़े हुए फंदे पर और बीच वाले फंदे पर इस तरह से अब यहाँ पर हम यह सीधे बनाएंगे छे फंदे जो बढ़ चुके हैं दौनों साइड से एक एक फंदा उनको भी हम सीधा बना लेंगे देखिए इसी तरह से हम बनाते हुए जाएंगे तो यहाँ पर यह बना लिए है और देखिए जाली वाला फंदा आ रहा है यह देखिए तो देखिए यहाँ पर जाली वाला फंदा आ रहा है फीट के लिए फंदे सारे सीधे बना लिए है इस तरह से फिर से हम जाली तो यहाँ पर दो जाली डाल चुके हैं फिर दो फंदे आगे के सीधे बना लेंगे जो बढ़ चुके हैं फिर से हमने यह रेखिए इस पर जाली डालेंगे और इस पर यह रेखिए धागा अपनी तरब करके सीधे वाली फली पर एक जाली डालनी है और जो हमने बढ़ाया थ फंदा उस पे जाली डालने है इस तरह से जो बड़े हुए फंदे देखिए यहां पर बढ़ चुका है एक फंदा है तो इसको सीधा बना लेगे दागा अपनी तरब करके दो फंदे उल्टे पीछे दागा लास्ट वाला फंदा सीधा उल्टी सलाई को पूरा उल्टा करें और आपको फिर दिखाते हैं सीधी सलाई पेय हैं दो जाली यि अम डाल चुके हैं दिखिए पansasड़ा उतार के दागा अपनी तरब करके दो फंदे उल्टे बना लेंगे और उसी तरह से आप यह देखिए यहां पे दो जाली अ डाल चुके हैं उड़ इनको हम सीधा और दागा अपनी तरब करके फिर से हम जाली डालेंगे उसी तरह से ये देखिए इसी तरह से हम समें 6 जाली डालेंगे और देखिए ये बीच वाले फंदे बाजु वाले इनको हम इस तरह से सीधा बनाएंगे जो फंदे बढ़ते जाएंगे बीच में उनको हम ये देखिए बाजु के फंदे सीधे बनाते हुए जाएंगे और देखिए फिर से हम यहाँ पर जाली डालेंगे ये रेखिए और पीठ वाले फंदे सभी को सीधा बनाते हुए जाएंगे जो बढ़ चुके हैं फंदे वो भी सभी को इस तरह से तो यहाँ पर मैं 6 जालियां डाल लेती हूँ आपको फिर दिखाती हूँ इसी तरह से बनाते हुए जाना है जो जालि वाले बढ़ते हुए फंदे हैं उनको हम सीधा बनाते हुए जाएंगे तो बना के कंप्लेट करती हूँ फिर दिखाती हूँ मैं यहाँ पर 6 जालियां डाल चुकी हूँ एक दो तीन चार पांच छे 6 जालियां हमने डाल ली हैं अब यह देखे यहाँ पर हम कंदे के लिए फंदे सारे उल्टे बना लेंगे 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और यह 10 तो देखे यह कंदे के लिए फंदे यहाँ पर 10 फंदे हमने सारे उल्टे बना लिए हैं और यहाँ से इस जाली से लेके दूसरी जाली तक बीच के फंदे सारे हमने घटाने हैं यह देखे यह देखे इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, निए नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेहरा तो तेहरा फंदे मैंने बाजू के लिए घटा दिये हैं आगे के फंदे, पीठ वाले फंदे हम सभी को उल्टा बना लेंगे इस तरह से यह देखे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेहरा, चोदा, पंदरा, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21 पंदे मैंने पीठ के लिए बना लिए हो उल्टे अब दूसरी बाजू में भी हम 13 फंदे इसी तरह से घटा देंगे और 10 फंदे हम पे बचाएंगे जिस तरह से हमने ये बाजू घटाई है उसी तरह से तो चलिए हम यह आप दूसरी बाजू को घटा की कंपले करते हैं आपको फिर दिखाते हैं एक इसी तरह से 13 फंदे घटाने हैं ये देखिए यहाँ पे मैंने दोनों बाजू घटा लिए जिस तरह से मैंने ये घटाई थी उसी तरह से हमने इसको घटाया है और सबी फंदे टोटल फंदे हमारे सारे फंदे बाजू के फंदे भी लगा के सबी 60 और 8 फंदे हो रहे थे यानि 68 फंदे हो रहे थे सौरी ये देखिए तो हमने इसमें 13 तेरा फंदे दौनों तरफ घटा दिये हैं अब ये देखिए यहां पर दौनों बाजु घटाने के बाद पहला फंदा हम इसी तरह से उतारेंगे धागा अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे बना लेंगे पीछे धागा और सबी फंदों को इस तरह से सीधी सलाई बना लेंगे ये देखिए और देखिए यहां पर बाजु को जौन्ट करेंगे इस तरह से ये रेखिए ये देखिए बाजु को जौन्ट कर ले आए पूरी सलाई को हम बना लेते हैं सीधी और उल्टी और आपको फिर दिखाते हैं यहां पर पूरी सलाई को सीधा बना लें फिर उल्टी सलाई को बनाएंगे इसके बाद फिर दिखाते हैं आपको यहां पर मैंने सीधी और उल्टी सलाई बना ली है इसके बाद हम यह रेखिए यहाँ पर पहला फंद उतार के पूरी सलाई को उल्टा मनाएंगे इस तरह से और ये सारे टोटल बाजू घटाने के बाद हमारे फंदे 42 है सारे फंदे नीचे हमारे 42 हो गए है ये रेखिए ये देखिए ये बिल्कुल आसान है चोटी बड़ी चोली इसी तरह से आप बना सकते है आपको चोटी काना जी है तो आप चोटी फंदे इसी तरह से कम फंदे डालके बना सकते है यहाँ पर मैं ये आठ नौ नमबर काना जी के लिए बता रही हूँ आपको यहां पर उल्टी शलाई बना ली है यह देखिए तो यहां पर चोली बनके complete है यह देखिए इस तरह से इसके बाद मैं यहां पर सभी फंदे बंद करूंगी तो देखिए इस तरह से हमने फंदे बंद करने है और आपको जैसा ठीक लगया आप उस तरह से यहां पर फंदे बंद कर सकती है एक फंदा हमने बनाया और लास्ट वाला फंदा इसके फंदे को उपर से उतार लिया इस तरह से यह रेखे यह रेखे इसी तरह से मैं यहां पर बनाऊगी सब भी फंदों को घटा हुई सॉरी यह रेखे एक फंदा हमने बना लिया और पीछे से दूसरा फंदा उठा के इस फंदे को पर गिराया इस तरह से सब भी फंदे घटा देती हूं यहां पर तो चलिया हम सारे फंदे घटा लेते हैं देखे फ्रेंज यहां पे चोली बनके complete है यह देखे इस तरह से बहुत ही आसान तरीके से बन गई है यह देखे काफी सुन्दर लग रही है किसी दोनों तरफ से इसको यूज कर सकते हैं या इस तरह से भी आगे की तरफ से भी यहां पे आप इसमें हुक की या बटन लगा सकते हैं तो मैं आपको आज चोली ही बना करके बता रही हूँ अगली वीडियो पे मैं आपको इसका नीचे का घेरा बताऊंगी अलग से ही ठराओनार के बना करोद API के का लोगा से जामा क्यार में आपको यूज का इसमें एका हैं कि भी वी खने प्ष civ gesundheitना का हाफ तरह में में खो आपको पना, कि कि भी यूजया हैं कि अःज़ शोजया भी अदोंदी तरह रह बंगा हैं